Hello guys, this is Ritu and welcome to teaching and learning. Guys, आज की वीडियो हमारी knowledge language curriculum से रिलेटेड है। अभी हमारा training का टॉपिक चल रहा है, तो आज हम training के टॉपिक को ही डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम training की characteristics and need and importance को डिस्कस करेंगे। गाइस, ये जो हमारा टॉपिक होता है training, वो शॉर्ट और वेरी शॉर्ट के लिए इंपॉर्टेंट होता है। सो, इसीलिए इसे अच्छे से प्रिपेयर करना बहुत ज़रूरी है। वीडियो में आप लोगों को मैं बहुत ही ईजी तरीके से इसके Need, इंपॉर्टेंट एंड characteristics को बताऊंगी। सो वीडियो को लास्ट तक और फुल ज़रूर देखिएगा, वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। और गाइज, वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा एंड जो भी चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को ज़रूर हिट कर लेना, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए गाइज, अब हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। गाइस, हमने training की meaning, definition and full form को ऑलरेडी पहले ही देख लिया है, है ना। आज हम training की characteristics, Need एंड इम्पॉर्टेंट को डिस्कस करेंगे। सो, आज सबसे पहले हम training की characteristics को डिस्कस करेंगे। यहाँ मैंने पॉइंट वाइज राइट की हुई है, तो चलिए अब हम इन्हें वन बाय वन देख लेते हैं। सो फर्स्ट है हमारी कौशल के विकास से संबंधित, relates to development of skill. Training किससे रिलेट करता है गाइस? कौशल के विकास से। किसके कौशल के विकास से? जो व्यक्ति training ले रहा है उस व्यक्ति के कौशल के विकास से training रिलेट करता है। training में आपको किसी भी काम को बेहतर वे में करने सिखाया जाता है और उस काम को सिखाने से जो व्यक्ति training ले रहा है उसके अंदर उस काम से संबंधित स्किल्स जो हैं वो ऑटोमेटिकली डेवलप होंगे, इसलिए training कौशल के विकास से संबंधित है। नेक्स्ट है अभ्यास का बहुत महत्व होता है, practice is very important. Guys, मैंने आपको पहले बताया था कि training आपके साइकोमोटर एस्पेक्ट से, प्रैक्टिकल पार्ट से जो होता है कनेक्ट होता है, प्रैक्टिकल पार्ट से रिलेट होता है, इसलिए इसमें अभ्यास का बहुत ज्यादा महत्व है। कोई भी काम आप तभी बेहतर वे में कर सकते हैं जब उसका बार-बार आप अभ्यास करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट, एक नियोजित विकास की प्रक्रिया है, प्लान डेवलपमेंट प्रोसेस है। training गाइस पहले से प्लान की जाती है कि हमें कब training देनी है, किसे training देनी है और क्यों training देनी है, ठीक है। उसका टाइम ड्यूरेशन सब कुछ पहले से ही फिक्स होता है। नेक्स्ट आ जाता है कार्य कुशलता में वृद्धि, work efficiency increase. Guys obvious सी बात है, जब हम किसी व्यक्ति को किसी काम को बेहतर वे में करना सिखा रहे हैं, उसे training दे रहे हैं किसी काम की, तो उस व्यक्ति के अंदर उस काम की जो कार्य कुशलता है उसमें वृद्धि होगी ही होगी, क्योंकि वो training ले रहा है, काम करना सीख रहा है, अपने अंदर उस काम से संबंधित स्किल्स को डेवलप कर रहा है। नेक्स्ट है व्यक्ति के चिंतन और व्यवहार में परिवर्तन, change in thinking and behaviour. ये भी ऑब्वियस सी बात है गाइस, जब हम training लेंगे, किसी काम को बेहतर वे में करना सीखेंगे, तो हमारे व्यवहार और थिंकिंग प्रोसेस में तो चेंज होगा ही होगा, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है समय और अवधि। अभी मैंने बताया कि training एक प्लान्ड डेवलपमेंट का प्रोसेस होता है जिसमें आपका टाइम ड्यूरेशन सब कुछ पहले से ही फिक्स होता है कि हमें इस इंसान को इतने बजे इतने टाइम से इतने टाइम तक training देनी है।
नेक्स्ट है सकारात्मक वातावरण का सृजन, create positive environment. Guys, training के थ्रू हम सीखने के लिए एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट जो होता है वो क्रिएट करते हैं। किसके लिए? जो व्यक्ति training ले रहा है, क्योंकि उस training के थ्रू उस व्यक्ति के अंदर हम स्किल्स डेवलप करते हैं, उसको किसी काम को बेहतर वे में करना सिखाते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है फिर एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट तो अपने आप ही क्रिएट होगा, क्योंकि वहाँ पर व्यक्ति कुछ ना कुछ सीख रहा है, उसका टाइम वेस्ट नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हमारी जो characteristics राइट थी गाइस वो फिनिश हो जाती है। इसके अलावा आप और क्या characteristics राइट कर सकते हो, जो मैंने training वर्ड की फुल फॉर्म बताई है हर एक लेटर की, उनको भी आप कहीं ना कहीं characteristics में डाल सकते हो। चलिए गाइस, अब हम training की नीड्स एंड इंपॉर्टेंट देख लेते हैं कि training की हमें आवश्यकता क्यों होती है और उसके लिए हमारा क्या महत्व है। गाइस, कोई चीज़ हमारे लिए तभी इंपॉर्टेंट होती है जब हमें उसकी Need होती है। अगर हमें किसी चीज़ की Need नहीं है तो वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट भी नहीं होती है, ठीक है। तो चलिए अब हम इन्हें वन बाय वन देख लेते हैं। सो फर्स्ट हमारा कार्य को सफलतापूर्वक संपादित करने के लिए, टू सक्सेसफुली एग्जीक्यूट वर्क और जॉब। किसी भी काम को बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट करने के लिए हमें training की ज़रूरत होती है। गाइस, training के थ्रू हम किसी भी काम को बहुत ही बेहतर तरीके से करना सीखते हैं, अपने अंदर स्किल्स डेवलप करते हैं, और जब हम ये सारे चीज़ कर लेते हैं तो उस काम को हम ऑटोमेटिकली कंप्लीट अच्छे से कर ही लेते हैं, सफलतापूर्वक कर ही लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है क्रियात्मक पक्ष के विकास के लिए development of the functional aspect. Guys, मैंने आपको पहले ही बताया कि training का जो सीधे-सीधे कनेक्शन होता है वो आपके फंक्शनल एस्पेक्ट यानी कि आपके प्रैक्टिकल पार्ट से होता है, है ना। सो, इसमें आपके प्रैक्टिकल पार्ट को डेवलप किया जाता है। सो, अपने प्रैक्टिकल पार्ट के डेवलपमेंट के लिए हमें training की ज़रूरत होती है। training के थ्रू आप लोगों को स्किल सिखाए जाते हैं, किसी भी काम को बेहतर वे में करना सिखाया जाता है। नेक्स्ट है हमारा कौशल विशेष में दक्षता अर्जित करना, to gain skill. Guys, training के थ्रू हम अपने अंदर स्किल्स को डेवलप करते हैं, स्किल्स को गेन करते हैं, क्योंकि हम training के थ्रू किसी भी काम को बहुत ही अच्छे तरीके से करना सीखते हैं, और जब हम किसी काम को सीखते हैं बहुत ही बेहतर तरीके से तो धीरे-धीरे हमारे अंदर उस काम से रिलेटेड स्किल्स भी डेवलप होने लगते हैं। नेक्स्ट आ जाता है आत्मविश्वास, सेल्फ कॉन्फिडेंस। हम सेल्फ कॉन्फिडेंस को अपने बढ़ाने के लिए भी training लेते हैं गाइस। मान लीजिए आपको किसी ने कहा है कि आप कंप्यूटर पर एक्सेल पर कुछ काम कर कर दिखाइए, तो आपको आता नहीं होगा, तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस लेवल कम होगा, आप नर्वस होंगे, है ना। और वही चीज़ की आप जब training ले लोगे, है ना, उस काम को अच्छे से करना सीख जाओगे, अपने अंदर ये स्किल्स, कंप्यूटर स्किल्स डेवलप कर लोगे, फिर अगर आपको कोई बोलेगा कि कंप्यूटर पर एक्सेल पर कुछ वर्क कर कर दिखाइए, तो आप कॉन्फिडेंटली बोलोगे वाई नॉट, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है कार्यकुशलता में वृद्धि करने के लिए, टू इंक्रीज वर्क एफिशिएंसी।
अपने काम की कुशलता में वृद्धि करने के लिए भी हमें training की ज़रूरत होती है। गाइस थ्रू training हमें हमारे काम को बहुत ही अच्छे तरीके से करना सिखाया जाता है, हमारे अंदर उस काम से रिलेटेड स्किल्स डेवलप किए जाते हैं। तो जब हमें कोई काम अच्छे तरीके से करना आ जाएगा, उससे रिलेटेड हमारे अंदर स्किल्स डेवलप होंगे, हमारे अंदर नॉलेज होगी, तो ऑटोमेटिकली गाइस हमारी वर्क एफिशिएंसी इंक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट है गाइस, सभी क्षेत्रों के सभी व्यक्तियों के लिए, for all person for all field. Guys training हर किसी के लिए ज़रूरी होती है, चाहे व्यक्ति किसी भी फील्ड से हो, है ना। training सबके लिए ज़रूरी होती है, सभी व्यक्ति को सारे ही काम नहीं आते हैं, सो हर व्यक्ति को कहीं ना कहीं किसी ना किसी काम की training लेनी ही पड़ती है। तो गाइस इस तरीके से हमारे training के नीड्स एंड इंपॉर्टेंट फिनिश हो जाते हैं। आई होप आप लोगों को characteristics एंड नीड इंपॉर्टेंट समझ में आए होंगे बहुत ही अच्छे से और आपके क्लियर भी हो गए होंगे। गाइस इसी के साथ हमने knowledge language curriculum की और भी टॉपिक्स पर वीडियो बनाई हुई है, जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप लोग वहां जाकर उन वीडियोस को देखकर अपने knowledge language curriculum के कॉन्सेप्ट्स को भी क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए फिर आज की वीडियो यहीं एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो तब तक के लिए bye and thank you for the watching this video.